अगले साल होने वाले लोकसवा चुनावों में अब एक साल से भी कम बक्त बचा है ऐसे में नेता चुनावी तैयारियों में जुटे हैं इसी कड़ी में कॉंग्रेस के दिबंगत नेता एहमद पटेल की बेटी मुम्ताज ने भी चुनाव में उतरने का एलांग किया है मुम्ताज ने कहा कि वे इसके लिए तैयारी कर रही है मुम्ताज ने अपने पिता के साथ बिताये आखरी दिनों को भी याद किया और कहा कि कोविड महमारी के दोरान चुनाव लड़ने को लेकर एक बार पिता से बातचीत में मैंने इच्छा जटाई थी तब उन्होंने कहा था कि एक महला के लिए चुनाव जीतना आसान नहीं है मुम्ताज ने कहा कि इस बातचीत में हमने उन्हें खो दिया मुम्ताज ने कहा कि निश्चित तोर पर जहां से पिता संसद में पहुँचे थे वहां से वो चुनाव लड़ना चाहती है बताने के एहमद पटेल बेहत कम उम्र में 1977 में भरूच से जीते थे और कॉंग्रेस नेटत्तु की नजर में आये थे भरूच से मुम्ताज के लिए रहा काफी मुश्किल नजर आ रही है भरूच लोगसवा सीट बीजेपी का गड़ मानी जाती है और इस सीट पर बीजेपी का 35 साल से कबजा है 1989 में पहली बार बीजेपी ने यहां जीत दर्ज की थी जिसके बाद वो लगाता जीत दिया रही है 2019 लोगसवा चुनाम में यहां से बीजेपी ने ता मनसुक बजावा ने लगाता छटवी बार जीत दर्ज की थी ऐसे में देखने वाली बात यह होगी कि क्या मुम्ताज बीजेपी के इस मजबूत के लिए को भेद पाएंगी बीजेपी कॉंग्रेस के साथ ये सीट पर आमादमी पार्टी की भी नजर है ऐसे में इंडिया गटवन्दन से कौन उम्मीदवार होगा एक भी देखना दिल्चस्प रहेगा बदा दे कि मुम्ताज ने चुनाब की तैयारियां शुरू कर दी हैं वो काफी सक्टे दिखाई दे रही हैं पिछले दिनों उन्हों कॉंग्रेस के राइश्टिया देक्ष मल्लिकाज उन खड़गे से मुलाकात की थी गांधी परिवास से भी उनकी काफी नजदी की है विवरूच के मुद्दों को भी उठा रही हैं पिछले दुनों उन्होंने नितन गड़करी से मुलाकात की थी और हाइवे से जुड़ी मांगों को रखा था पिछले चुनाब में मुम्ताज ने पिचार किया था हलाग वो चुनाब नहीं लड़ी थी मुम्ताज ने दिल्ली इनिवर्सिटी और यूके में पढ़ाई की है